Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान टू कलर पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और ये पैटर्न हमारा फ्रंट साइड से बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और video को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब देखिए फर्स्ट रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। सबसे पहले हमने अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डाल लेने हैं, फिर उसके बाद कोई सा भी बॉर्डर बना के तैयार करेंगे और बॉर्डर के बाद जो हमारी फ्रंट साइड से फर्स्ट रो आएगी, फर्स्ट रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए हमारा सेकंड कलर ग्रे है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए पहला फंदा ऐसे बुन के उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा आगे करेंगे और जो स्पेस है यहाँ स्पेस में ऐसे सिलाई डालेंगे और देखिए एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया और देखिए जो फंदा सिलाई में है इसको ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे में भी सेम प्रोसेस रिपीट होगा। इस फंदे को आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है इस स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया और देखिए इस फंदे को हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। फिर नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, फंदा आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया, फिर इस फंदे को ऐसे बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, ये फंदा आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए फिर इस फंदे को हमने बिना बुने उतार लेना है। नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। ये देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुन लेना है। ये देखिए नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुना, ये धागा अपनी साइड है। अब देखिए जो हमने ये एक फंदा बनाया है एक्स्ट्रा फंदा, और देखिए जो नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतारा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए फिर देखिए नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और एक फंदा जो हमने ये बिना बुने उतारा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये ये देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है, इन दोनों को हमें एक साथ बुनना है बैक साइड से सेकंड रो में। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमारी बैक साइड से सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में भी हमारा सेकंड कलर ही आएगा। तो देखिए अब देखिए पहला फंदा हमने ऐसे ही बिना बुने उतार लेने। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए नेक्स्ट फंदा आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये एक फंदा बनाया और नेक्स्ट फंदा देखिए जो सिलाई में है इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए इस फंदे को आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। फिर इस फंदे को देखिए ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है ऐसे। ये देखिए ये एक फंदा बनाएंगे और सिलाई वाला फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और जो सिलाई में फंदा है इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए ये एक फंदा बनाएंगे और जो सिलाई में फंदा है इसको बिना बुने उतार लेंगे। तो सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुनना है। ये नेक्स्ट फंदा उल्टा बुना, ये देखिए। अब देखिए जो हमारा ये एक्स्ट्रा फंदा है और जो नेक्स्ट फंदा है जो बिना बुने उतारा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये दो का एक कर लेंगे। ये देखिए, ये बैक साइड से जो हमारी फोर्थ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए एक्स्ट्रा फंदा है और ये बिना बुने उतारा हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। देखिए फर्स्ट कलर यहाँ पे सी ग्रीन कलर है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे। ये देखिए, अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए जो नेक्स्ट फंदा है उसको आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे। ये देखिए, और देखिए इस होल में हमने ऐसे सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। अब देखिए एक फंदा बनाया और नेक्स्ट फंदे को जो सिलाई में है इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। ये देखिए फर्स्ट रो की तरह सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरह ही बुनते हुए कंप्लीट करना है। देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुन लेना है। फिर देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है और बिना बुना फंदा है, इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे। ये देखिए ये दो का एक किया, फिर देखिए ये जो एक्स्ट्रा फंदा है और ये बिना बुना फंदा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए जो ये एक्स्ट्रा फंदा है और लास्ट का फंदा है, इन दोनों को भी हमने एक साथ बुन लेना है। तो देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब देखिए सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए ये फंदा आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। ये एक फंदा बनाया और नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए इस फंदे को आगे करेंगे और जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हमने एक फंदा बना लेना है और इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे। फिर नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ऐसे सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से अपनी सेवन्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने उल्टा बुनना है। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है और ये जो बिना बुना फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो का एक करेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए ये एक्स्ट्रा फंदा और ये बिना बुना फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। यही प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी एट्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये एक्स्ट्रा फंदा और लास्ट का फंदा इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.